नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। शॉर्ट वीडियो रहेगा, ज़्यादा लॉन्ग नहीं होगा। इस वीडियो में आपके लिए एक अपडेट है कि आपके जो एसएससी के जो अभी बाकी के एग्ज़ाम्स थे, जैसे कि आपको पहले बताया गया था एक नोटिस के अंदर कि एसएससी ने 2023 के अंदर 2023 के अंदर जो भी एसएससी एग्ज़ाम लेने वाला है आपके, चाहे वो एसएससी सीजीएल का हो, CHSL का हो, या फिर एमटीएस का हो, या फिर जीडी या फिर दूसरे एग्ज़ाम्स हो, तो उसमें से आपको मैंने पहले बताया था एक नोटिस के अंदर जो कि डेट और टाइम टेबल से रिलेटेड था कि भाई इस बार जो है 2023 के अंदर कौन सा एग्ज़ाम किस दिन होगा, उसके लिए डेट बताए थे एसएससी ने, यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने, जो कि गवर्नमेंट जॉब्स थे बिल्कुल। और इसके अंदर जो आपके सीबीआई, इनकम टैक्स और बाकी जो डिपार्टमेंट्स थे उनसे रिलेटेड बात हुई थी। तो इस बार क्या है, जो बाकी एग्ज़ाम्स रह गए थे आपके, जो कि एसएससी लेता है हर साल ही, तो इस बार जो बाकी एग्ज़ाम्स लेने वाला है एसएससी, जैसे कि आपका CHSL हो गया 2023 का, और आपका एमटीएस का एग्ज़ाम हो गया, और सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस के अंदर, और capf एग्जामिनेशन, जैसे कि आपको पता है notification और सा, सारा कुछ पहले हो चुका है इन चीज़ों का। लेकिन अब क्या है, इनके जो एग्ज़ाम्स हैं वो कब होंगे, उसके लिए डेट्स, यानी कि किस दिन कौन सा एग्ज़ाम होने वाला है वो जारी करा गया है। आप अगर देखेंगे तो जो एग्ज़ाम्स, कुछ एग्ज़ाम्स ऐसे रह गए थे जिनके बारे में अभी तक एसएससी ने नहीं बताया था कि वो एग्ज़ाम वो लोग किस दिन लेने वाले हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। तो इस बार जो है कमीशन ने ये डिसाइड करते हुए एक नोटिस निकाला और उस नोटिस में बताया है साफ-साफ कि वो लोग अब बाकी के जो एग्ज़ाम्स रहेंगे आपके, जैसे कि CHSL और दो तीन एग्ज़ाम जो हैं वो किस दिन लेंगे, उसके डेट जारी करे गए हैं। अब ये डेट टेंटेटिव नहीं है, ये एक्चुअल में फाइनल डेट्स हैं। हालांकि हो सकता है एसएससी अगर इसमें कोई चेंज करेगा तो वो टाइम टू टाइम बता देता है पहले ही। जैसे कि एग्ज़ाम में कोई चेंज करना होता है डेट में तो वो पहले ही नोटिस के दौरान उस चीज़ को बताया जाता है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, मैं आपको पूरा नोटिस बता देता हूँ, नोटिस डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, आप डेट अच्छे से देख सकेंगे। अब डेट में ये बोला गया है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने बोला है कि जो कमीशन है उसने डिसाइड करा है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो अक्टूबर, अगस्त, September और अक्टूबर 2023 में जो लेने वाले एग्ज़ाम है इन तीन मंथ के अंदर, वो किस किस दिन होंगे। पहले CHSL का जो एग्ज़ाम रहेगा 2023 का, वो 2 से लेके 22 अगस्त के बीच में होगा, मतलब 20 दिन एग्ज़ाम चलेगा CHSL 2023 का, यानी कि combined higher secondary level examination इसको पूरा बोला जाता है। फुल फॉर्म भी लिखी हुई है। और साथ में मल्टीटास्किंग यानी कि नॉन टेक्निकल स्टाफ का जो एग्ज़ाम है हवलदार का, साथ में CBIC और CBN इन दोनों के लिए जो एग्जामिनेशन रहेगा 2023 का वो एक फर्स्ट ऑफ September से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ September तक रहेगा, यानी ये भी पूरा वन मंथ आपका चल रहा है।
अब लास्ट एग्जाम आपका एक और जो है वो है सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस के अंदर, दिल्ली पुलिस। अगर आप देखेंगे sub inspector in Delhi police और साथ में central armed police forces examination 2023 का, ये थर्ड ऑफ अक्टूबर से लेके सिक्स ऑफ अक्टूबर चार दिन ये एग्जाम चलेगा। तो यहाँ पे आपको ये भी कहा जा रहा है, कैंडिडेट को एडवाइस दी जा रही है कि भाई वेबसाइट देखते रहिए रेगुलरली अपडेट, क्योंकि कोई भी अपडेट आ सकता है कभी भी, आपके एग्जाम्स की डेट, एडमिट कार्ड, ये सब चीज़ें आती रहती हैं, तो इसको आपको अच्छे से देखना है। तो यही था पूरा अपडेट आपके साथ डिस्कस कर लिया है कि फाइनली आपके तीन एग्जाम यानी कि C H S L, M T S और सी पी ओ, जिसे हम सी पी ओ बोलते हैं वो, और सी ए पी एफ, तीनों चारों एग्जाम्स की डेट्स सब इंस्पेक्टर डी पी के अंदर भी आ चुके हैं सारे के सारे। नोटिस के दौरान ये चीज़ बताई गई है, आप अगर देखेंगे तो एसएससी की वेबसाइट पर भी आपको देखने को मिलेगा। ये ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल को बताया गया है, बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट रहेगा ये आपका, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो बस यही था और करेंगे वीडियो को एंड, मिलेंगे नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।